नमस्कार गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Studylift में। और आज हम लेकर आए हैं मेंसुरेशन यानी क्षेत्रमिति का बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक जो कि आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट साबित होने वाला है। जो कि आज हम मेंसुरेशन की भी एक जो टॉपिक लेकर आए हैं वो है घनाभ। तो यहाँ पर देखिएगा घनाभ के बारे में बात करने वाले हैं। घनाभ होता क्या है तो आपको बता दें, जिस तरीके से एक कमरा होता है, कमरे को ले सकते हैं, कमरे की चार दीवारें होती हैं, एक छत होती है और एक फर्श होता है। तो इस तरीके से कुल फलक जो हो जाते हैं वो छः हो जाते हैं। तो किसी भी घनाभ में छः आयताकार फलकों से घिरी जो आकृति होती है उसे ही हम घनाभ कहते हैं, क्यूब के Cuboid कहते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा किसी भी घनाभ का आपसे आयतन पूछा जाएगा कि उस घनाभ का आयतन क्या है। आयतन का मतलब होता है उसकी कैपेसिटी कितनी है, यानी कि उसकी क्षमता कितनी है। जिस तरीके से आपने देखा होगा कई बार आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिलता है कि एक कमरा है और उसमें कितनी क्यूब हवा आ सकती है या फिर उसमें कितने लोग रह सकते हैं, एक व्यक्ति को इतनी हवा की आवश्यकता है, कुछ इस टाइप के क्वेश्चंस आपको यहाँ से मिल जाते हैं। तो यहाँ देखिएगा घनाभ का अगर आपको आयतन निकालना है तो यहाँ पर इस आकृति को आप ध्यान से देखिएगा, इसमें एक लंबाई है, चौड़ाई है और ये ऊंचाई है। देखिएगा ये फर्श वाली आकृति हो गई, ये ऊपर छत हो गई, एक दीवार ये हो गई, दूसरी दीवार ये हो गई, तीसरी दीवार ये है और चौथी दीवार ये है। तो इस तरीके से ये क्या हो गया, छः फलकों वाली आकृति हो गई। तो हमें इसका आयतन अगर निकालना है तो किसी भी घनाभ का आयतन जो होता है वो होता है लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, यानी कि एल वी एच। इसी तरीके से हमसे पूछा जाएगा घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ क्या होता है। तो गाइस घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ जो होता है वो इस तरीके से समझ लीजिएगा कि अगर हम सभी फलकों का अलग-अलग करके क्षेत्रफल निकालें और उसे जोड़ दें तो वो घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ होता है। तो देखिएगा जब हम इस वाले एरिया का अगर हम केवल इसकी बात करें, फर्श की ही बात करें किसी कमरे की, तो उसके कमरे की फर्श की चौड़ाई और लंबाई की गुणा करेंगे तभी उसके फर्श का क्षेत्रफल निकल आएगा। तो देखिएगा फर्श का क्षेत्रफल कितना होगा, लंबाई गुणा चौड़ाई होगा। इसी तरीके से देखिएगा जितना फर्श का होगा उतना ही उसकी छत का होगा। तो यहाँ पर हम इन दोनों को क्या करेंगे, जोड़ देंगे, यानी L V into L V कितना हो गया, टू एल वी हो गया। ऐसे ही जब हम एक सामने वाली दीवार का निकालेंगे तो उसका कितना हो जाएगा, we into H हो जाएगा। तो देखिएगा V into plus B into H और प्लस बी इंटू एच हो गया, तो ये भी देखिएगा टू बी एच हो जाएगा। इसी तरीके से देखिएगा जब हम इधर वाली दीवार का निकालेंगे तो एच इंटू एल हो जाएगा। तो इस तरीके से एच इंटू एल और दूसरी वाली दीवार का भी एच इंटू एल, तो ये कितना हो जाएगा, टू एच एल हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ से देखिएगा गाइस टू हम कॉमन ले लेते हैं तो ये क्या हो जाता है, two L V plus B H plus H L. तो इस तरीके से ये जो होता है किसी भी कमरे का या किसी घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ होता है, जो कि यहाँ पर देखिएगा डायरेक्टली आपको फार्मूले के रूप में मिला हुआ है। घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ क्या होता है, टू ब्रैकेट में L V plus B H plus H L होता है।
इसी तरीके से गाइज किसी भी घनाभ या कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल पूछेगा आपसे तो देखिएगा टू ब्रैकेट में L plus B into H हो जाएगा। जिस तरीके से हम इन दीवारों को निकालते हैं यहीं से इस तरीके से कॉमन कर लेंगे, और क्योंकि चार दीवारों का निकालना है तो हमें इसका फर्श का और जो छत का है उस एरिया को निकाल देना है। बाकी जो दो बचते हैं उनके से हम दो कॉमन ले लेते हैं और एच से गुणा कर देते हैं। तो इस तरीके से घनाभ कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल निकल जाता है। जस्ट घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ में से हमें क्या करना है, छत का और फर्श का क्षेत्रफल निकाल देना है। अगर आपको घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ दिया है और आपको अगर फर्श का क्षेत्रफल दे दिया है तो उसका दोगुना करके आप डायरेक्टली घनाभ के संपूर्ण के पृष्ठ में से उसे घटा देते हैं, तब भी आपको घनाभ कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल मिल जाएगा। इसी तरीके से अगर घनाभ का विकर्ण पूछा जाए या किसी कमरे में कुछ क्वेश्चन इस टाइप का आता है कि किसी कमरे में लंबी से लंबी छड़ कितने मीटर की रखी जा सकती है, तो हमें करना क्या होता है गाइस, घनाभ का विकर्ण ही निकालना होता है और उसका फार्मूला होता है under root L square plus B square plus H square, यानी कि लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर और प्लस ऊंचाई का स्क्वायर। तो गाइज ये यहाँ पर घनाभ से संबंधित फार्मूले हैं और मैंने आपको बता दिया कि इससे संबंधित किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, उन क्वेश्चंस के बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो देखते हैं क्वेश्चन, एक कमरे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः 12 मीटर, 10 मीटर, 8 मीटर है। कमरे का आयतन ज्ञात कीजिए और कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो देखिएगा गाइज ऊपर का डेटा क्या है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आपको अभी मैंने बताया कि कमरे का अगर हमें आयतन निकालना होता है या किसी घनाभ का आयतन निकालना होता है तो आयतन बराबर क्या होता है, बी बराबर L into V into H होता है, ये आपने पढ़ा था। दूसरी बात आपसे कह रहा है कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, तो मैंने इसका भी बताया था आपको, कमरे की चारों दीवारों का अगर क्षेत्रफल पूछे, कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल, दीवारों का क्षेत्रफल निकलवाए तो आपको करना क्या है, टू ब्रैकेट में एल प्लस बी इंटू क्या कर देंगे, एच कर देंगे। तो यहाँ पर देखिएगा सबसे पहले हमें देखना क्या है, एल इज इक्वल टू हमें बारह दे दिया है, we is equal to हमें दस दे दिया है और एच इज इक्वल टू कितना दिया है, आठ दिया है और हमें बी निकालना है। तो बी बराबर कितना है गाइज, एल बी एच है, आपको दिख रहा है। तो बी इज इक्वल टू बारह गुणा बी कितना है, इतना है दस है और एच कितना है, आठ है। तो गाइज देखिएगा बारह अट्ठे छियानवे और छियानवे ढाई कितना हो जाएगा, नौ सौ साठ मीटर क्यूब। ये आपका क्या आ गया, कमरे का आयतन आ गया। और आपसे दूसरी चीज़ पूछ रहा है चारों दीवारों का क्षेत्रफल यानी एरिया पूछ रहा है चारों दीवारों का, तो हमें क्या करना है, टू एल कितना है बारह प्लस बी यानी दस और इंटू कितना है गाइज एच यानी आठ। तो देखिएगा बारह और दस कितना हो गया बाईस, तो यहाँ पर बाईस गुणा आठ। तो यहाँ पर देखिएगा बाईस दूनी चवालीस हो जाएगा और चवालीस गुणा आठ हो जाएगा तो आठ चौक बत्तीस हासिल तीन, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस और तीन कितना हो गया पैंतीस। तो गाइज ये तीन सौ बावन मीटर स्क्वायर जो आ गया वो चारों दीवारों का क्षेत्रफल आ जाएगा और आपका कमरे का आयतन कितना आ जाएगा 960 मीटर क्यूब आ जाएगा। चलिए गाइज अब इस क्वेश्चन को देखते हैं। खुली टंकी जिसकी लंबाई 18 मीटर, चौड़ाई 10 मीटर और गहराई 6 मीटर है, टंकी का आयतन ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिएगा टंकी की लंबाई कितनी है, 18 मीटर है, तो यानी कि L is equal to कितना हो जाएगा 18 मीटर हो जाएगा, B बराबर 10 मीटर है और गहराई यानी H हमें दे दिया है 6 मीटर और हमसे पूछ रहा है आयतन यानी कि V हमें निकालना है। तो गाइज हम जानते हैं V is equal to L into V into H होता है और यहाँ देखिएगा 18 गुणा दस गुणा छः हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिएगा एक जीरो हो जाएगा, छः अट्ठे अड़तालीस हो जाएगा और हासिल चार और छः कम छः, छः और चार कितना हो गया दस हो जाएगा। तो इस तरीके से एक हज़ार अस्सी वर्ग वो क्यूब मीटर क्यूब इसका आयतन आ जाएगा। आई थिंक गाइज आपको इसका कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि घनाभ क्या होता है और घनाभ से संबंधित क्वेश्चंस को हम किस तरीके से निकालते हैं। अगले video में हम और लेकर आएंगे कुछ नया। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।